Hello friends, welcome to Rahul sisodiya Academy. देखिए, बीपीएससी आयोग द्वारा चेयरमैन जी द्वारा बयान दिया जा चुका है, सप्लीमेंट्री रिजल्ट पर वर्क हो रहा है आपका। बात करेंगे हम यहाँ पर मैथ और साइंस के लिए स्पेशल 6 to 8 में कि जो supplementary result आएगा उस पर कितनी आपकी cut off down रह सकती है, कितनी पोस्टों पर supplementary result आपके मैथ और साइंस पे आने की पॉसिबिलिटी है, और कौन कौन सी संभावना है जिससे कि मैथ और साइंस में ये अनुमान आप लगा सकते हैं कि सबसे अधिक supplementary result है आपको मैथ और साइंस में 6 to 8 में देखने को मिल सकता है। उसका रीजन आपको फुल बताएंगे। एनालिसिस करने के बाद में हमने ये सभी बातें निकाली हैं और जो का चयन होने पर वो 6 to 8 का जो पोस्ट है उसको छोड़ सकते हैं। देखिए, हमने जब इस लिस्ट का एनालिसिस किया तो हमने देखा कि इसमें बहुत से अभ्यर्थियों का नाम ऐसा है जो कि आपके क्लास नाइन्थ और टेंथ में मैथ का पेपर हुआ है, क्लास नाइन्थ और टेंथ में साइंस का पेपर हुआ है, उसमें भी उनके नाम सम्मिलित हैं। यानी इस लिस्ट में भी नाम है, इसमें भी सिलेक्शन हुआ है 6 to 8 में, साथ में नाइन्थ और टेंथ में भी सिलेक्शन हुआ है। और आपके देखे गए कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी देखे गए हैं जिनका सिलेक्शन इलेवेंथ और ट्वेल्थ में हुआ है। तो इन सब का पूरा एनालिसिस करके हम आपको बताएंगे। साथ में आप देखिए टोटल अभ्यर्थियों का सिलेक्शन कितने के पर रिजल्ट आया था, ये 11,348 अभ्यर्थियों पर आपका 6 to 8 में मैथ और साइंस में रिजल्ट आया था। एक बार हम आपको कट ऑफ भी दिखा देते हैं, जो कट ऑफ इसकी गई हुई है, जिससे आप अनुमान लगा सकें कि आपके मार्क्स कितने नीचे बनने हैं। और हम आपको फिर कट ऑफ भी बताएंगे, संभावित कट ऑफ के कितने marks cut off supplementary result में डाउन हो सकती है। तो चलिए पहले हम आपको इसकी कट ऑफ दिखा देते हैं मेन। देखिए, तो जब रिजल्ट आया था तब आपने देखा होगा कि जो जनरल मेल की कट ऑफ थी वो 80 मार्क्स पे गई थी और जो जनरल फीमेल की कट ऑफ थी वो 69 पे गई हुई थी, और जो ईडब्ल्यूएस की कट, कट ऑफ है वो 75 पे गई हुई थी, और ईडब्ल्यूएस फीमेल की कट ऑफ कितने पे गई थी, 63 पर गई हुई थी। और जो एससी की कट ऑफ है वो 59 पर मेल की, और एससी फीमेल की कट ऑफ 41 पर गई हुई थी। एसटी की कट ऑफ 56 पर, एसटी फीमेल की कट ऑफ 39 पर, ईबीसी की कट ऑफ 72 पर थी मेल की, ईबीसी फीमेल की कट ऑफ कितनी थी, 57 पर थी। ऐसी आप बीसी की कट ऑफ देख सकते हैं 76 पर गई हुई थी, और बीसी फीमेल की कट ऑफ 63 पर गई हुई थी। और ये अदर हैंडीकैप्ड पर्सन और एक्स फ्रीडम फाइटर इनकी कट ऑफ है। तो ये आप कट ऑफ देख सकते हैं। तो आपने अपने मार्क्स मिला लिए होंगे, कितने मार्क्स से आप रह गए हैं इस रिजल्ट में आने के लिए, तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं। अगर आपने तो क्वेश्चन के बारे में अगर आपको एग्जैक्ट नहीं पता हो तो हमारे चैनल पर वीडियो डले हुए हैं मैथ और साइंस के, जो आपकी फाइनल आंसर की आई है, प्रोविजनल आंसर की आई है, सभी के जरिए से आपके कितने मार्क्स बने आप उसमें चेक कर सकते हैं। चलिए तो अब हम आपको एनालिसिस किए उस एनालिसिस को दिखाते हैं। देखिए, BPSC TRE 2.0 supplementary result 6 to 8 math और साइंस। पहला पॉइंट ये है कि मल्टीपल रिजल्ट पॉसिबिलिटी सबसे अधिक मैथ और साइंस में ही देखने को मिल सकती है आपको। उसका रीजन है, हम रीजन बताते हैं। देखिए, बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन नाइन्थ और टेंथ में मैथ में हो गया है, जिनका 6 to 8 में भी है, नाइन्थ और टेंथ में साइंस में हो गया है, चाहे वो मैथ में हो चाहे साइंस में हो, 6 to 8 में, क्योंकि मैथ और साइंस दोनों का था तो उसने दोनों ही एग्जाम इसमें मैथ और साइंस में दिया, वहाँ पे मैथ का दिया, अलग साइंस का दिया। तो नाइन्थ और टेंथ की बात की जाए तो ऐसे अभ्यर्थी जिनका सिलेक्शन मैथ या साइंस में हुआ है वो अभ्यर्थी 6 to 8 वाली पोस्ट को छोड़ देंगे।
अच्छा नाइन्थ और टेंथ में तो ये दो पोस्ट रही जिनका सिलेक्शन इस पर हुआ है वो छोड़ देंगे। अगर बात करें हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ में तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में एक कंडीशन अच्छा एक और बात है कि ऐसे अभ्यर्थी जिनका सिलेक्शन हुआ है वो अगर बीएड कैंडिडेट है तभी तो वो छोड़ पाएंगे, अगर डीएलएड कैंडिडेट है तो वो कभी भी सिक्स टू एट वाली पोस्ट को नहीं छोड़ेंगे, चाहे उनका वन टू फाइव में हुआ, क्योंकि सिक्स टू एट वाला जिसके पास डीएलएड है उसका सिलेक्शन या तो वन टू फाइव में हुआ होगा या सिक्स टू एट में हुआ होगा। तो निश्चित है अपर पोस्ट आपकी सिक्स टू एट है, तो डीएलएड कैंडिडेट हमेशा सिक्स टू एट को ही प्रेफर करेगा, वन टू फाइव को वो छोड़ देगा, उसको वो नहीं प्रेफर करेगा। लेकिन जो बीएड कैंडिडेट है अगर उसका सिलेक्शन नाइन्थ और टेंथ में मैथ और साइंस में हो जाए फिर भी वो सिक्स टू एट को छोड़ना चाहेगा क्योंकि वो अपर पोस्ट है, और अगर उसका इलेवेंथ और ट्वेल्थ में से इनमें से किसी में भी हो जाता है फिर भी वो इस पोस्ट को छोड़ देगा। लेकिन आपको पता होगा कि इसमें तो ग्रेजुएशन प्लस बीएड था नाइन्थ और टेंथ में, लेकिन इसमें वही अभ्यर्थी है, इसमें अभ्यर्थियों की मात्रा कम है। नाइन्थ और टेंथ में मैथ और नाइन्थ और टेंथ में साइंस, इसमें अभ्यर्थियों की संख्या काफ़ी अधिक है, जो कि आपके सिक्स टू एट में भी जिनका सिलेक्शन हुआ है। लेकिन इलेवेंथ और ट्वेल्थ में ऐसे अभ्यर्थी जिनका पास मैथ में सिलेक्शन हो गया है और उनका अगर सिक्स टू एट में भी है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ वालों का सिलेक्शन ज़्यादातर नाइन्थ और टेंथ में भी हुआ है, सिक्स टू एट में उनकी संख्या कम है। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जिनके पास मैथ है वो भी अभ्यर्थी अगर ऐसे कैंडिडेट मिलते हैं तो वो भी छोड़ देंगे सिक्स टू एट का। इलेवेंथ और ट्वेल्थ में फिजिक्स का हो वो भी छोड़ देंगे, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में केमिस्ट्री का हो वो भी छोड़ देगा स्टूडेंट, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में अगर जूलॉजी में हुआ हो वो भी छोड़ देगा, इलेवेंथ और ट्वेल्थ में अगर बॉटनी में हो गया वो भी छोड़ देगा। लेकिन इलेवेंथ और ट्वेल्थ में और नाइन्थ में और टेंथ में, यानी इलेवेंथ और ट्वेल्थ के ऐसे अभ्यर्थी देखेंगे कि जो जिनका सिलेक्शन नाइन्थ और टेंथ में ज़्यादा हुआ है with respect to six to eight, क्योंकि उन्होंने प्रेफर नाइन्थ और टेंथ और इलेवेंथ और ट्वेल्थ को किया था। तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जिसका सिलेक्शन हुआ होगा वो नाइन्थ और टेंथ को छोड़ देगा, पी भी वन टू फाइव के लिए सिक्स टू एट को नहीं छोड़ेगा। वो अलग बात है, नज़दीक या दूर की बात हो, वो एक अलग केस हो जाता है, एक्सेप्शनल केस। पहला रीजन तो ये है। दूसरा बात देखते हैं हम कि कट ऑफ की क्या पॉसिबिलिटी रह सकती है, कितने मार्क्स मैक्सिमम और कितने न्यूनतम कट ऑफ यहाँ पर अब इफेक्टेड कर सकती है, कितनी डाउन हो सकती है। तो देखिए जो हमने रिजल्ट देखे और जितनी हमें संभावना दिखाई दे रही है उस हिसाब से अगर आपके मार्क्स अधिकतम cut off down हो सकती है तो दो से लेकर तीन मार्क्स तक अधिकतम cut off down हो सकती है, इससे ज़्यादा cut off down मुश्किल ही हो। और न्यूनतम कट ऑफ ऐसा भी हो सकता है कि कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी रह गए जो डीओबी के कारण रह गए हैं, तो ऐसे कितने कैंडिडेट हैं जो डीओबी के कारण रह गए हैं, ठीक है ना। तो उस हिसाब से अब ये जो रिजल्ट आ जाएगा आपका, कितनी पोस्ट पर ये सिलेक्शन दे रहे हैं वो वो इस बात पर निर्भर करेगा कितनी पोस्ट यहाँ पर खाली होती है सिक्स टू एट में मैथ में। तो न्यूनतम एक मार्क्स तो निश्चित ही आपकी cut off down जानी चाहिए और अधिकतम दो से तीन मार्क्स भी कट ऑफ तीन मार्क्स तक भी जा सकती है, वो निर्भर करेगा पोस्ट पर। अच्छा, एक बात और, अब जो हमने अभी आपको मेरिट दिखाई थी, कट ऑफ दिखाई थी, वो कैटेगरी वाइज दिखाई थी। सबसे ज़्यादा प्रभाव किस कैटेगरी पर होगा, यानी cut off down किसकी होगी? देखिए सबसे ज़्यादा इफेक्टेड जनरल कैटेगरी पर होगा। अगर कट ऑफ ज़्यादा डाउन होगी तो वो जनरल की होगी with respect to other category, जैसे ईबीसी है, ईडब्ल्यूएस है, इनमें कट off down रहने का थोड़ा कम चांस है, जनरल कैटेगरी में ज़्यादा चांस है, उसका रीजन है। तो किसी भी अभ्यर्थी का सिलेक्शन अगर उसने अपर पोस्ट पर लिया है तो उसके निश्चित सी बात है उसका सिक्स टू एट में भी सिलेक्शन हुआ, नाइन्थ और टेंथ में भी हुआ, तो ये पॉसिबिलिटी बनती है कि उसके मार्क्स अच्छे रहे होंगे, किसी भी कैटेगरी का रहा हो। अगर उसके मार्क्स अच्छे रहे होंगे तो वो जनरल क्वालिफाई किया होगा, तो जब वो छोड़ेगा तो जनरल को ही तो छोड़ेगा, तो माना जाता है। ऐसा भी हो सकता है कि उसका यहाँ पे भी कैटेगरी किसी दूसरे में हुआ हो, वहाँ पे भी कैटेगरी दूसरे में हुआ हो, तो अदर कैटेगरी खाली हो जाए, लेकिन संभावना ये बनती है कि उसके अच्छे मार्क्स रहे होंगे तभी उसका दूसरा अपर में सिलेक्शन हो पाया है। तो अच्छे मार्क्स होने पर वो जनरल क्वालिफाई किया होगा तो जनरल की सीट वो छोड़ेगा। तो संभावना ये है कि सबसे ज़्यादा इफेक्ट यानी cut off down रहने की संभावना जनरल में with respect to other categories बोल सकते हैं, ये निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यदि आपके मार्क्स ऑल ओवर रिजल्ट ये निकलता है कि यदि आपके मार्क्स कट ऑफ से जो कट ऑफ गई है उससे दो मार्क्स तक भी अगर कम है और या एक मार्क्स कम है या आपका डीओबी से रह गया है, तो आपके सिलेक्शन होने की काफ़ी ज़्यादा उम्मीद है। और अब देखिए BPSC TRE 3.0 की आप तैयारी साथ के साथ करते रहें। BPSC TRE 3.0 में आपको काफ़ी अधिक टाइम मिला है, तो उसके लिए आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखें। अगर TRE 3.0 को अपना मेन फोकस करें, अगर आप BPSC TRE 3.0 की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें एवं वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।